आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो यहाँ का क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि in the following circuit I one and I two are respectively, ठीक है। I one आप देख सकते हो, I one ये वाला वैल्यू है और आई टू आपका ये वाला वैल्यू है। तो इस I one और आई टू का वैल्यू बोला गया और ये आपको दिख रहा है आपका डायोड लगा गया, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको इस क्वेश्चन के थ्रू सबसे पहले हल्का सा कॉन्सेप्ट में बताना चाहूंगा डायोड के बारे में, ठीक है। तो डायोड में जो सबसे basic कॉन्सेप्ट है, ये आपका सिंपल सा एक डायोड सर्किट है, इसका सिंबल होता है डायोड का, ओके। एंड आपका ये वाला साइड जो होता है आपका पी साइड होता है और ये साइड आपका एन साइड होता है। इसका कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आपका करंट, अगर आपका current P to N flow हो रहा है ना, पी साइड से एन साइड की ओर अगर करंट फ्लो हो रहा है, तब जाकर के आपका डायोड जो है वो शॉर्ट सर्किट के जैसा काम करता है, ठीक है। शॉर्ट सर्किट के जैसा काम करता है, मतलब जस्ट लाइक वो क्या हो जाएगा, तो ये आपका ऐसे शॉर्ट सर्किट जैसा काम करने लगेगा, ओके। और अगर एन टू पी, ये एन टू पी अगर फ्लो, फ्लो होगा तो आपका ओपन सर्किट जैसा काम करता है, मतलब कि यहाँ पे डायोड बेसिकली ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा इस सर्किट में आपका यहाँ पे टू किलो ओम का रेसिस्टर है। मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं यहाँ पे क्वेश्चन में फिलहाल आपको दे दिया गया है, ये वैल्यू आई, आई है, ठीक है। तो ये आपका आई वैल्यू है और आपका इस साइड में आपका दे रखा है आई टू एंड ये जो वैल्यू दे रखा है I one दे रखा है, ठीक है। मैं मान ले रहा हूँ कि ये जो आई टू है इसमें से कुछ पार्ट आपका इधर भी फ्लो हो रहा है, मैं मान ले रहा हूँ कि I three part इधर फ्लो हो रहा है। अब देखिएगा ये वाला साइड आपका पी साइड है और ये वाला साइड एन साइड है, तो देखिए यहाँ पे पी से एन में करंट फ्लो हो रहा है और पी से एन में करंट फ्लो होता है तो आपका बेसिकली शॉर्ट सर्किट जैसा बिहेव करता है। तो मैं एक बार फिर से सर्किट ड्रॉ कर दे रहा हूं आपको। तो सर्किट ड्रॉ करने के बाद ध्यान दीजिएगा होगा क्या एक्चुअली में कि ये वाला तो आपका था यहाँ पे, इसके बाद यहाँ से एक जंक्शन बना और ये है आपका एक रेसिस्टर और यहाँ पे भी हमारा एक रेसिस्टर है एंड ये आपका यहाँ से ज्वाइन हो गया। अब ध्यान दीजिएगा सिंस यहाँ पे पी टू एन फ्लो हो रहा है करंट, तो मैं क्या करूंगा इसको सिंपली शॉर्ट सर्किट के जैसा बना दूंगा, ओके। अब शॉर्ट सर्किट जैसे ही बनेगा ना, शॉर्ट सर्किट जैसे ही बनेगा, यहाँ पे हमारा था दस वोल्ट और ये था हमारा टू किलो ओम के बराबर, ओके। अब जैसे ही शॉर्ट सर्किट बनेगा तो इस सर्किट में और इस सर्किट में करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा, क्योंकि ये आपका शॉर्ट सर्किट हो गया, ठीक है। तो अगर करंट फ्लो होना बंद कर गया तो ध्यान से देखिए यहाँ पे I one दे रखा है, मतलब I one का वैल्यू सिंपल क्या हो जाएगा, तो I one का वैल्यू सिंपली आपका जीरो हो जाएगा। जीरो क्यों होगा, क्योंकि इन दोनों सर्किट में तो आपका करंट फ्लो ही नहीं हो रहा। अब बात करते हैं आई टू के बारे में, तो आई टू आपका यहाँ पे दे रखा है आई टू, ओके। अब यही आई टू ये आ कहां से रहा होगा, यहाँ से तो करंट आ नहीं रहा, यहाँ करंट जा नहीं रहा, मतलब आई टू आपका यहाँ से आ रहा होगा, ठीक है। आई टू आपका यहाँ से आ रहा होगा। अब आई टू का अगर हम लोग वैल्यू निकालना चाहेंगे तो सिंपल सा ओम्स लॉ लगा सकते हैं, तो I is equal to क्या हो जाएगा, we by are हो जाएगा।
अब सिंस ये दोनों सर्किट तो काम नहीं कर रहा तो V कितना है? तो V हमारा बेसिकली 10 वोल्ट एंड R कितना है? तो R है हमारा 2 किलो ओम। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा 5 मिली एम्पियर के बराबर। और यही वैल्यू किसका वैल्यू है? तो ये वैल्यू आपका I2 का वैल्यू है। और I1 क्या है? तो I1 का वैल्यू आपका ज़ीरो आ रहा है। अगर ऑप्शन से चेक करेंगे तो हमारा जो फोर्थ नंबर का ऑप्शन है वो आपका करेक्ट ऑप्शन है। Thank.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।